अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन Keema paratha. तो आइए देखते हैं हमारे पास सामान क्या है। हमने यहाँ पे ले लिया है ये चार सौ ग्राम हमारे पास मैदा है जिसको हमने ले लिया है। यहाँ पे हमने ले लिया है वन टीस्पून हमने ले लिया है नमक, और यहाँ पे हमने ले लिया है वन फोर्थ कप ऑयल। यहाँ पे हमने ऑयल और नमक को डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट तक हमने यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमने ले लिया है ये हमारे पास एक कप पानी है। अब इसे हम पानी डाल के गूँथेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम गूँथेंगे। यहाँ पे हमने मैदे को अच्छे से गूँथ लिया है, डो हमारा रेडी है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा के रख देंगे इसे तीस मिनट के लिए। ऑयल को हमने लगा दिया है, अब हम इसे ढक के रख देंगे तीस मिनट के लिए। यहाँ पे हमने फ्राई पैन रख दिया है। अब हम फ्राई पैन में डालेंगे ऑयल। बिस्मिल्लाह। यहाँ पे हमने वन फोर्थ कप ऑयल डाल दिया है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम यहाँ वन टीस्पून डालेंगे जीरा। यहाँ पे हमने एक प्याज ले लिया है जिसको हमने बारीक बारीक काट लिया है, ये भी डाल देंगे इसी में। थोड़ा सा इसे गोल्डन करेंगे, प्याज को हम थोड़ा सा गोल्डन कर लेंगे। प्याज हमारा हल्का गोल्डन हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च जिसको हमने बारीक काट लिया है। यहाँ पे हमने चार पांच लहसुन की कलियाँ ले ली है जिसको हमने कूट लिया है, थोड़ा मोटा मोटा हमने कूट लिया है, ये भी इसी में डाल देंगे। लहसुन और प्याज हमारा थोड़ा हल्का ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे, यहाँ पे हम डालेंगे वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर। यहाँ पे हम डालेंगे एक कप हरा धनिया। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमारा मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें चिकन डाल देंगे। अब हम इसमें चिकन को मिक्स कर देंगे। ये हमारे पास चार सौ ग्राम चिकन है, बोनलेस चिकन, जिसको हमने छोटा छोटा काट लिया है एकदम कीमे के साइज का। ये भी इसी में डाल देंगे। बिस्मिल्लाह। अब सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक को अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे हाफ टी स्पून हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हम डालेंगे हल्दी पाउडर। यहाँ पे हम हाफ हाफ टी स्पून डालेंगे हल्दी पाउडर।
यहाँ पे वन टेबल स्पून हम डालेंगे गरम मसाला। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हमने सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ढक देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। अब इसे हम दस मिनट के लिए कुक करेंगे। दस मिनट हमारा हो गया है। अब हम खोल के देखते हैं चिकन हमारा पक चुका है। बिस्मिल्लाह। ये देखिए मसाला चिकन हमारा बिल्कुल पक चुका है। अब हम इसे गैस का फ्लेम हाई करके इसे भून लेंगे थोड़ा सा और हम इसे निकाल लेंगे। अब हम गैस को बंद कर देंगे। ये हमारा भून गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने चिकन को निकाल लिया है। चिकन हमारा रेडी है। अब हमने जो मैदे का डो बना के रखा था अब हम उसे देखेंगे। ये देखिए मैदा हमारा बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा हो गया है। डो हमारा बहुत ही बढ़िया रेडी हुआ है। अब हम इसे बेलेंगे। यहाँ पे हमने मैदे से एक पेड़े साइज का निकाल लिया है। अब हम इसे गोल करेंगे। अब हम इसे बेलेंगे। सूखा मैदा डाल के अब हम इसे बेलेंगे इस पे। यहाँ पे हम पराठे के साइज का इसे बेल लेंगे। यहाँ पे हमने एक बेल लिया है। अब हम दूसरा भी बेलेंगे इसी तरह। नीचे मैदा डालेंगे। अब हम इसे भी बेल लेंगे। यहाँ पे हमने दोनों को बेल लिया है। यहाँ पे अब हम पराठे में कीमा भरेंगे। यहाँ पे हम इसके साइड साइड में पानी लगाएंगे। किनारे किनारे पे हम पानी लगा देंगे। अब जो हमने दूसरा पराठा बेल के रखा था इसके ऊपर रखेंगे हम। अब इसे हम अच्छे से चिपका देंगे। यहाँ पे हमने इसे अच्छे से चिपका दिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे, ये हमारे पास मसाले के डिब्बे का ढक्कन है। अब हम इसके ऊपर रखेंगे और इसे काट देंगे। यहाँ पे हम इसे चाकू से काट देंगे।
ये देखिए, ये पराठा हमारा, ये ढक्कन हम हटा देंगे और पराठा हमारा बन गया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। यहाँ पे हमने फ्राई पैन रख दिया है। अब हम फ्राई पैन में तेल डालेंगे। हाफ कप हम यहाँ पे तेल डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और पराठे को डालेंगे। बिस्मिल्लाह। यहाँ पे हमने पराठे को डाल दिया है। अब हम इसे मीडियम आंच पे गोल्डन फ्राई करेंगे। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे ये कसूरी मेथी और थोड़ी सी कलौंजी। यहाँ पे अब हम इसे पलटेंगे दूसरे साइड पे। यहाँ पे एक साइड में हमारा अच्छे से गोल्डन फ्राई हो गया है। हमने दूसरे साइड भी पलट दिया है। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। ये देखिए, ये हमारा दूसरे साइड भी गोल्डन फ्राई हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह हमारे कीमे भरे पराठे माशाल्लाह बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें, फिर हमें कमेंट करके बताएं कि ये कीमा चिकन Keema paratha आपका कैसा बना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।